नमस्कार, आप सभी का स्वागत है study capital के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो इस कॉलेज इंफॉर्मेटिव वीडियो की सीरीज में हम ये जानेंगे कि BHU से LLB करने के क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, आप एलिजिबल हैं कि नहीं यहाँ से LLB करने के लिए, और कितनी Seats है, क्या Fees रहने वाली है यहाँ, अगर, अगर आप यहाँ से LLB करते हैं तो क्या हॉस्टल की सुविधा आपको मिलेगी, Placement यहाँ से होता है कि नहीं, कैंपस, कैंपस प्लेसमेंट्स। एक बहुत बड़ी क्वेरी आती है कि सर Attendance का क्या लफड़ा है, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे हैं जो अन्य कोर्सेज में एडमिशन तो ले लेंगे लेकिन चाहते हैं कि घर बैठे कोर्स हो जाए, थोड़ा बहुत Attendance लगा ले। तो पहले ही वार करना, कर देना चाहूंगा, Attendance को लेकर के BHU बहुत स्ट्रिक्ट है। हम चर्चा करेंगे उसके बारे में और क्या अन्य Facilities यहाँ की लॉ फैकल्टी आपको देने वाली है, BHU की लॉ फैकल्टी, उसके बारे में हम कंप्लीट चर्चा करेंगे। उससे पहले थोड़ा वक्त हम निकालते हैं, हम ये जानना चाहेंगे कि अगर हम LLB करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको CUET का फॉर्म भरना पड़ेगा। CUET central university entrance test, ठीक है, सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए कॉमन एग्जामिनेशंस है, ये मैक्सिमम लोगों को पता है। तो इस बार का आपको फॉर्म भरना पड़ेगा और क्या आप फॉर्म भरने के लिए जब आप फॉर्म भरोगे तो आपको एक पेपर देना पड़ेगा, ठीक है, जिस पेपर का कोड होगा COQP11, ठीक है, that is general paper. इस पेपर में आपको 75 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। इन 75 क्वेश्चंस को ब्रीफली हम डिस्कस कर लेते हैं। आपको 75 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और आपको टाइम मिलेगा 105 मिनट्स का, 105 मिनट का। इस क्वेश्चन पेपर में आपको इंग्लिश या हिंदी लैंग्वेज आपकी पसंद के अनुसार आप सिलेक्ट करोगे। जनरल नॉलेज अवेयरनेस आपसे पूछा जाएगा, कंप्यूटर बेसिक्स के क्वेश्चंस आएंगे एंड the most demanding बोल लो या मोस्ट निर्णायक अगर कोई, अ, सेक्शन है तो वो मैथ्स का section, that is general aptitude and logical reasoning रहने वाला है आपको, क्योंकि इसमें हर बच्चा अच्छा परफॉर्म करता है लैंग्वेज के सेक्शन में। इसमें किसी बच्चे को कितना भी पढ़ लो एवरेज ही स्कोर रहने वाला है जीके जीएस में, ठीक है। तो ये दोनों पोर्शन जो है, ये दोनों पोर्शन सबसे डिसीजिव पोर्शन आपका रहने वाला है, तो आप इसके अनुसार ही अपनी तैयारी करना, ठीक है। अब हमने तो ये बात कर लिया कि ये किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आपको LLB करना है CUET के थ्रू तो आपको पेपर देना पड़ेगा COQP11 का। अब हम खास बात करते हैं कि अगर आपको BHU से LLB करना है तो क्या-क्या चीजें आपको देखनी पड़ेंगी। तो चलो बच्चे हम स्टार्ट करते हैं। देखो ये BHU की लॉ फैकल्टी है। BHU की लॉ फैकल्टी अलग से एक डिपार्टमेंट है और है वो BHU का हिस्सा, लेकिन उसके कायदे कानून BHU से थोड़े अलग हैं, मतलब थोड़ा स्ट्रिक्ट डिपार्टमेंट आप समझ सकते हो। ये फैकल्टी ऑफ लॉ, लॉ का ये लोगो होने वाला है। धर्मो विश्वस्य जगत प्रतिष्ठा, मतलब धर्म ही सब कुछ है। Dharma is the firm foundation upon which the entire universe lies, ठीक है। पूरे विश्व अगर कहीं लाई कर रहा है तो धर्म पे ही वो टिका हुआ है।
और ये बड़ा अच्छी, बड़ी अच्छी बात है। यहाँ मोटो जो लॉ फैकल्टी BHU का है बड़ा अच्छा मोटो है, ठीक है। हम और चीजें हम जानते हैं क्या क्या, तो हमने क्या क्या जानना है इस वीडियो में। हमें एलिजिबिलिटी के बारे में जानना है कि आप एलिजिबल हो कि नहीं हो, कितनी Seats रहने वाली है, Fees स्ट्रक्चर क्या होगा, Hostels की सुविधा जिसके बारे में हमने बात किया अभी, Placement, Attendance एंड Facilities, ठीक है। तो हम फर्स्ट पे आते हैं कि आप एलिजिबल हो कि नहीं। अकॉर्डिंग टू एनटीए जो CUET का एग्जाम कंडक्ट कराता है, आपने बीए, बीएससी, बीकॉम, शास्त्री, मतलब 10+2+3 पैटर्न में, that means कि ट्वेल्थ और प्लस ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में किया है, आपने ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में किया है, आप एलिजिबल हो एलएलबी के, एलएलबी में एडमिशन पाने के लिए। ओके, चलो ड्यूरेशन आपका इस कोर्स का तीन साल रहने वाला है। तीन साल एलएलबी के लिए आपको खर्च करने पड़ेंगे। और एलएलबी ये देखो, चूंकि है ये बैचलर का कोर्स, लेकिन ये बीए के बाद होता है, ये आफ्टर ग्रेजुएशन होगा, ठीक है। मतलब ये ग्रेजुएशन का ही कोर्स है, आपको डिग्री बैचलर की ही मिलने वाली है, लेकिन आपको अन दूसरे सब्जेक्ट में बैचलर करने के बाद आप एलएलबी में एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी में बस इस बात का ध्यान रखना है कि आपने ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से किया हो, आप एलएलबी में एडमिशन के लिए एलिजिबल हो। ओके, चलो आगे चलते हैं। अच्छा, एक और चीज कि देखो यहाँ एक नोट करके, जब भी कहीं नोट करके लिखा रहा है उसको आपको पढ़ना जरूरी है। क्या कर रहा है कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अनुसार the candidate who have obtained 10+2 और graduation post graduation through open university syllabus without having any base qualifications pursuing such study are not eligible. मतलब अगर आपने ग्रेजुएशन ओपन लर्निंग प्लेटफॉर्म से किया है, दैट कहने का मतलब है जैसे किसी ने इग्नू से अगर ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, ओपन यूनिवर्सिटी से, तो आप एलएलबी करने के लिए क्वालिफाइड नहीं हो, ठीक है। आप रेगुलर अगर कोर्स आपने किया है ग्रेजुएशन का तभी आप क्वालिफाइड हो। ओके, इस चीज को ध्यान देना, ठीक। आगे चल लेते हैं, फिर हम बात करते हैं कि BHU लॉ फैकल्टी में Seats कितनी है। तो बच्चे Seats तो टोटल 300 है, ठीक है। एक और चीज कि कुछ बच्चों का यह भी डाउट होता है कि सर BHU में तो एफिलिएटेड कॉलेजेस भी हैं, जैसे ल-, महिलाओं के लिए एमएमबी है, एएमपीजी है, वीकेएम है, कुछ एफिलिएटेड कॉलेजेज हैं, डीएवी है, तो क्या इसमें भी लॉ फैकल्टी है? नहीं। अगर हम लॉ की बात करेंगे तो BHU में लॉ फैकल्टी मेन कैंपस में ही सिर्फ है, ठीक है। टोटल इनटेक 300 का है, लेकिन ये आप मान के चलो किसी साल 280 से ज्यादा बच्चों को नहीं इनटेक किया जाता है। अब इनके अपने नियम हैं, 280 270 से ज्यादा बच्चों को नहीं लेते हैं, ठीक है। वो अपनी 20-25 सीट हर साल खाली छोड़ देंगे, लेकिन एडमिशन नहीं लेंगे। उनका कहना है कि जो बच्चे इससे कम स्कोर किए हैं उनको हम एडमिशन नहीं लेंगे, ऐसा चलता है, ठीक है। 300 सीट है नाम का, आप मान के चलो 280 सीट है, और ये बहुत कम सीट है 280 सीट, ठीक है। आगे चलते हैं। जब हम Fees स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो भारत में सबसे अगर कम मैं कहीं का Fees स्ट्रक्चर बोलूं, ठीक है, सबसे चीपेस्ट अगर आपको सुविधा, सबसे चीपेस्ट पढ़ाई कहीं हो पाएगी तो वो बीएचयू में ही हो पाएगी। लॉ, लॉ जैसी अच्छी कोर्स, डिमांडिंग कोर्स का मात्र पच्चीस सौ बिरासी रुपये पर एनम का फी है, इससे कम कुछ नहीं हो सकता। तो जो बच्चे बहुत पुअर बैकग्राउंड से है और मेहनती है उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप बीएचयू जैसी प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी से आप लॉ कर सकते हो और अपने फ्यूचर को साकार ले सकते हो, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि कुछ Seats, कुछ सीट मतलब पंद्रह परसेंट जितनी Seats है उसकी लगभग पंद्रह परसेंट सीट पेड सीट में काउंट होती है। ये पेड सीट क्या होता है, जैसे मान लेते हैं कि कट ऑफ गया दो सौ, दो सौ नंबर कट ऑफ गया सपोज करते हैं, तो जो एक सौ पंचानवे जो कुछ नंबर से बच्चे पिछड़ गए हैं, मान लेते हैं दो चार पांच नंबर से पिछड़ गए हैं, वो एक सौ नब्बे नंबर एक सौ पंचानवे नंबर पाए हैं, तो वो फी और प्लस पंद्रह हजार पर एनम का पेड सीट, ठीक है, पंद्रह हजार पर एनम एक्स्ट्रा फी देकर के एडमिशन ले सकते हैं। ये भी कुछ बच्चों के लिए है, पंद्रह परसेंट Seats के लिए है जिनका नंबर थोड़ा सा कम रह जाता है कट ऑफ से, ठीक है ना। आपको फाइट लेकिन इसी में करना है, ये ध्यान रखना है। फर्दर आगे बढ़ते हैं हम, Hostels के बारे में अगर चर्चा करें तो बीएचयू में लॉ के बच्चे तीन Hostels में रहते हैं, अंबेडकर हॉस्टल, भगवान दास और चाणक्य हॉस्टल, ठीक है। जब हम बात करेंगे, जब आप एलएलबी में एडमिशन लोगे तो आपको ये दोनों Hostels अलॉट होंगे, भगवान दास और चाणक्य, ठीक है। फर्स्ट ईयर में आपको चाणक्य Hostels और फर्दर भगवान दास हॉस्टल, जिसको बहुत प्यार से बीडी हॉस्टल बोलते हैं, ठीक है, बहुत खास हॉस्टल है, बहुत खास हॉस्टल होने वाला है, ठीक है। आप अगर सर्च कर लोगे ना, जैसे बीएचयू में जितने बच्चे पढ़ते हैं उसको बोलेंगे बीएचयूएन, लेकिन अगर आप लॉ फैकल्टी से हो और भगवान दास में रहने, रहते हो ना, तो आपको बीडीएन बोला जाएगा, मतलब आप भगवान दास के वासी हो, ठीक है ना। देखो Hostels की हमने फी भी रख दिया है अड़तालीस सौ पचहत्तर रुपये पर एनम। अब इससे कम फी कहीं होने नहीं वाली है। आपको एक साल का आवास मिलेगा, रहने की सुविधा अगर एक साल की आपको मिल रही है, ठीक है, और मात्र अड़तालीस सौ पचहत्तर या पाँच हजार के करीब में बहुत कम होने वाला है, ठीक है ना। आगे चल देते हैं। अब हम Placement की, अ, जिक्र करते हैं तो ये स्ट्रांगली नो है कि कोई Placement यहाँ की लॉ फैकल्टी आपको एलएलबी के लिए नहीं प्रोवाइड कर रही है। कोई कैंपस Placement आप समझोगे कि किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में मुझे जॉब लग जाए यहाँ से एलएलबी करके, भूल जाओ, वो नहीं होने वाला है। आप खुद से ढूंढ लो कि हाँ मैं इस कंपनी में जॉब करने वाली, अलग बात है, लेकिन कैंपस आपको Placement नहीं देने वाला। अगर दो चार बच्चे प्लेस हो जा रहे हैं, जैसे अब हर डिपार्टमेंट का हर फैकल्टी की कैंपस Placement सेल जो है, ठीक है, वो एक्टिव हो रही है, तो अब कुछ बच्चों का Placement हो रहा है तो अलग बात है, क्योंकि यहाँ का क्यूरिकुलम इस तरीके से बनाया गया है कि आप कॉर्पोरेट सेक्टर से ज्यादा पीसीएसजे मतलब जुडिशियरी सर्विसेज के लिए आप फिट हो पाओगे, ठीक है ना। आपका खुद रुझान जुडिशियरी की तरफ ज्यादा हो जाएगा बीएचयू से लॉ करने के बाद, ठीक है। आगे हम बात करते हैं।
Attendance की बात करेंगे तो सुपर स्ट्रिक्ट डिपार्टमेंट है पूरे बीएचयू का Attendance के मामले में। पिछहत्तर परसेंट, सॉरी सत्तर परसेंट आपको Attendance चाहिए ही चाहिए, सत्तर परसेंट मिनिमम Attendance चाहिए, इससे कम में नहीं हो पाएगा। आप सोचोगे कि सर 69% Attendance में हो जाएगा, एक परसेंट कम में नहीं, एक परसेंट कम की भी गुंजाइश नहीं है Attendance में, ठीक है। स्ट्रिक्ट है। क्लासेस के टाइमिंग की इसी में मैं बात कर लेता हूँ, तो सुबह नौ से लेकर के पाँच बजे तक आपकी क्लास चलती है, पाँच पी एम तक, जिसमें एक घंटे का आपको लंच ब्रेक मिलेगा। इतनी क्लासेस आपकी लगातार चलती है डिपार्टमेंट में, ठीक है। और बहुत अच्छी डिपार्टमेंट है, मैं पर्सनली कुछ प्रोफेसर्स को भी जानता हूँ, ठीक है, लॉ फैकल्टी के, बहुत पोलाइट हैं, बहुत अच्छे से समझाते हैं, मेरे बहुत सारे मित्र पढ़ते हैं, बहुत सीनियर्स लॉ फैकल्टी से निकल चुके हैं, बहुत बेहतर डिपार्टमेंट है, ठीक है। आगे चल लेते हैं। जब हम बात करेंगे कैंपस लाइफ और फैसिलिटी की बात करते हैं, तो ये तो मैंने बता दिया कि one of the top law faculty रहने वाली है भारत में। ये मूट कोर्ट की आपको सुविधा मिलती है, मतलब आपको प्रैक्टिस के लिए कोर्ट मिलेगा, कोर्ट रूम्स मिलेंगे आपको प्रैक्टिस के लिए। फिर लीगल रिसोर्सेज एडवाइस सेंटर, जैसे आपको एडवाइस सेंटर्स में मिलेगा। अभी एक नई इनिशिएटिव, जहां तक मुझे पता है, एक नई इनिशिएटिव लॉन्च की गई है कि अभी कुछ बच्चे जो लॉ फैकल्टी के थे वो आसपास के गांव विजिट किए हैं और गांव में प्रचार किए हैं कि अगर आपको किसी भी लीगल एडवाइस की जरूरत हो, ठीक है, कि हाँ ये झगड़ा इस टाइप का हो रहा है, मैं क्या लीगल एस्पेक्ट में क्या हम काम कर सकते हैं, तो आप लॉ फैकल्टी में आओ, यहाँ के बच्चों से, यहाँ के प्रोफेसर से आप एडवाइस ले सकते हो, ठीक है। तो ये सब सुविधाएं हैं। तो आप सेकेंड ईयर के बच्चे रहोगे लेकिन आप एडवाइस करते रहोगे, मतलब जो आप पढ़ोगे उसको आप सच में प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जैसे डिबेट सोसाइटीज हैं, लीगल एड सेल्स है, Hostels की सुविधा है, लाइब्रेरी की सुविधा, दो दो लाइब्रेरी है आपकी, एक तो डिपार्टमेंट फैकल्टी लाइब्रेरी है और दूसरी लाइब्रेरी है आपकी सेंट्रल लाइब्रेरी। हेल्थ सर्विसेज, अब आपको पता है बीएचयू हॉस्पिटल के नाम से भी जाना जाता है, सर सुंदरलाल हॉस्पिटल, तो बेस्ट हेल्थ सर्विसेज यहाँ के बच्चों को मिलता है, ठीक है, और आप अगर एडमिशन लेते हो तो आपको भी मिलने वाला है। कैरियर अपॉर्चुनिटी, आप जैसे मैंने बोला Placement नहीं है, तो क्या कैरियर अपॉर्चुनिटी हो सकती है? Placement तो नहीं है, लेकिन आप खुद से थोड़ी मेहनत कर सकते हो। जैसे आप लिटिगेशन में जा सकते हो, एडवोकेट बन सकते हो, कॉर्पोरेट लॉ सेक्टर में भी आप जा सकते हो। इसके बाद आप सिविल सर्विस का भी ऑप्शन चुन सकते हो, क्योंकि एक पेपर ऑप्शनल का पेपर आपका तैयार हो चुका होता है बहुत अच्छे तरीके से। तो सिविल, बहुत सारे सिविल सर्वेंट आपको मिलेंगे जो लॉ किए हुए हैं, ठीक है, और बहुत अच्छा ऑप्शन है। फिर जुडिशियरी सर्विसेज के बाद जा सकते हो आप, आप पीसीएस की तैयारी कर सकते हो, जज बन सकते हो, ठीक है। और ये स्पेशल नोट करने वाली चीज है कि बीएचयू की लॉ फैकल्टी को जजेस फैक्ट्री बोला जाता है। जो मैंने आपको एक थोड़े देर पहले एक हॉस्टल का जिक्र किया था, बीडी हॉस्टल, भगवान दास हॉस्टल। भगवान दास हॉस्टल से आ, मुझे अच्छे से याद नहीं आ रहा, आई थिंक 2017 के करीब का बैच था। जितने बच्चे थे सारे के सारे के पीसीएस में हो चुका था, प्रीलिम्स में सारों का हो चुका था, और उनमें से 40% बच्चों का, ठीक है। आप पता कर लो कि बीएचयू में कितने बच्चों का जज में सिलेक्शन होता है, आपको पता लग जाएगा, ठीक है। ये लाइन मेरे द्वारा बोली गई लाइन नहीं, नहीं, नहीं है, ये हर जगह आपको लाइन मिल जाएगी कि बीएचयू की लॉ फैकल्टी को जजेस फैक्ट्री बोला जाता है, ठीक है। आप एनजीओ में काम कर सकते हो, लीगल आप कंसल्टेंसी में काम कर सकते हो, फर्दर हम बात करते हैं, कुछ फोटोज हम देख लेते हैं। देखो हमने बताया ये लॉ फैकल्टी है आपकी। अब जैसे हमने बोला कि मूट कोर्ट रूम है, देखो ये ग्रुप डिस्कशन है, ठीक है, आपका ग्रुप डिस्कशन होगा, प्रोफेसर्स बैठे रहेंगे, बच्चे बैठे रहेंगे, एक टॉपिक दिया जाएगा, हाँ आप अपने इस बारे में, इस टॉपिक के बारे में आप क्या सोचते हैं, अपने विचार रखिए, ठीक है। ये बिल्कुल धरातल पे आपको बीएचयू लॉ फैकल्टी में देखने को मिलेगा, ठीक है। हमने कोर्ट कोर्ट रूम्स के बारे में आपको बताया था। देखो मूट कोर्ट रूम्स ऐसे होते हैं, तो कटघरा बना दिख रहा है ना, ये सच्ची का कोर्ट नहीं है, ठीक है, ये फेक कोर्ट है या मूट कोर्ट रूम है, या बोल सकते हो प्रैक्टिस के लिए कि बच्चे आगे चल के अगर प्रैक्टिस करते हैं तो कैसे करते हैं। अब देखो हर साल एक Mahamana Malviya national moot court competition होता है, ठीक है। ये फिर मैं बता रहा हूं कि ये सिर्फ ये कोर्ट रूम ऐसा नहीं है कि दिखावे के लिए धूल जम रही है इसमें, बिल्कुल कंपटीशन होता है, अलग अलग यूनिवर्सिटी से लॉ के बच्चे आते हैं, कंपटीशन में हिस्सा लेते हैं। देखो दिख रहा है नेशनल मूट कोर्ट कंपटीशन 2023, ठीक है। आगे चलते हैं। तो जो चीजें आपको दिख रही है ना, बिल्कुल ग्राउंड पे बीएचयू में दिखेगा आपको, जो जो फैसिलिटी अगर मैंने बताया है वो फैसिलिटी आपको दिखेगी। ये लाइब्रेरी है, देखो ये न्यूज़पेपर की कटिंग मैंने लगाया है, 2022 का रिजल्ट है यूपी पीसीएसजे का। परीक्षा में बीएचयू के छात्रों का जलवा, 14 लड़कियां समेत कुल 26 छात्रों का हुआ चयन। अगर एक रिजल्ट में आपको पता होगा, ये ऐसा नहीं है, ऐसी बहुत बड़ी वैकेंसी नहीं है जैसे 8000 10000 वैकेंसी आती है, ऐसा नहीं। जब हम पीसीएसजे की बात करेंगे बहुत चंद वैकेंसी आती है, 100, 200, 120, 150। अगर 100 150 वैकेंसी में 26 बच्चों का सिलेक्शन सिर्फ बीएचयू से हो जा रहा है तो ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। तो हाँ बच्चों, तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन रही आपके लिए। क्या एलएलबी करने से फायदा है ये आपको पता होगा, तभी आपने चुना है कैरियर। बीएचयू से क्या एलएलबी आप करने के लिए एलिजिबल हो, क्या आप उतना फाइनेंस सपोर्ट कर पाओगे, ठीक है, ये सब हमने डिस्कस कर लिया, क्या क्या आपको फैसिलिटी मिलने वाली है। और बेस्ट आपको फैसिलिटी के साथ कम पैसे में बीएचयू से आप एलएलबी कर सकते हो। अगर आप मेहनती हो तो आप बहुत अच्छा अपनी लाइफ में करोगे, ठीक है। तो बस अब अपनी तैयारी को थोड़ा बल दो, तैयारी में थोड़ा जुट जाओ और CUET 2025 में, ठीक है, अपना परचम लहराओ, माँ बाप का नाम रोशन करो। अगर आपको तैयारी में सहायता चाहिए तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो। पिछले कुछ टेस्टिमोनियल्स पड़े होंगे, यूट्यूब पे वीडियो पड़े होंगे, आप देख सकते हो कि हाँ हम कैसे पढ़ाते हैं। भारत में भी कोई यूनिवर्सिटी ऐसी नहीं है, ठीक है, जहां हमारे पढ़ाए हुए बच्चे, हमारे चैनल के द्वारा पढ़ाए हुए बच्चे नहीं हैं, चाहे वो बीएचयू हो, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, चाहे तेजपुर यूनिवर्सिटी हो, चाहे असम यूनिवर्सिटी हो, हर लॉ फैकल्टी में आपको यहाँ के बच्चे मिलेंगे ही मिलेंगे। तो आ, इतना ही इस वीडियो में, अगले वीडियो की सीरीज में हम मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।